दोस्तों, आपके पास कहीं से एक साथ पैंतीस हज़ार रुपये आए हैं और आप चाहते हैं कि इससे आप एक ऐसा निवेश प्लान करें जिससे इस पैसे की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए और जब आपको फ्यूचर में एक बड़े फंड की ज़रूरत हो तो यहाँ पर इस निवेश प्लान से आपको एक बड़ा फंड मिल जाए। दोस्तों, पैंतीस हज़ार रुपये अगर आपके पास आते हैं तो इस पर थोड़ा बहुत आप रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि कम पैसे जब हम निवेश करते हैं तो उस पर हम रिस्क भी ले सकते हैं और अगर हमारा थोड़ा सा लंबे टाइम निवेश करने का टारगेट होता है तो हम कम पैसे से एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर लेते हैं। अगर आप निवेश के साथ Mutual Funds की एक बेहतरीन स्कीम में लमसम पैसा निवेश करते हैं तो यहाँ पर कंपाउंड रिटर्न से आपके पैसे की वैल्यू काफ़ी बढ़ जाती है। आज हम आपके लिए HDFC का एक ऐसा धाकड़ फंड लेकर आए हैं जिसके अंदर अगर आपका टारगेट एक करोड़ रुपये फंड बनाने का है तो आप सिर्फ पैंतीस हज़ार रुपये लमसम निवेश करके उस टारगेट को पूरा कर सकते हैं। दोस्तों, Mutual Fund plan के अंदर लगातार रिटर्न काफ़ी बेहतर हुआ है और पिछले 10 साल में Mutual Funds के अंदर लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पैसा भी बनाया है। यहाँ पर रिटर्न लगभग 15 से 20 परसेंट मिला है बहुत सारे स्कीम के अंदर, और कुछ स्कीम तो ऐसी हैं जिन्होंने Mutual Funds के अंदर पिछले 2-3 साल में जो रिटर्न है वो 30 से 40 परसेंट भी दिया है। लेकिन दोस्तों, आमतौर पर इतना रिटर्न नहीं मिलता है और ना ही हम इतना रिटर्न एक्सपेक्ट करते हैं। अगर आपको इससे कम भी रिटर्न मिलता है और आपका टारगेट लमसम पैसे निवेश करके एक बड़े फंड बनाने का होता है तो Mutual Funds के अंदर आपको काफ़ी अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। HDFC के अंदर लोग ज़्यादातर इसलिए पैसे को निवेश करते हैं क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे प्लान ऐसे भी हैं HDFC MC के पास जिन्होंने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। और आज हम जिस प्लान की बात करने वाले हैं दोस्तों, ये प्लान 20 साल से ज़्यादा पुराना है और इस प्लान ने बड़े-बड़े करेक्शनों को फेस किया है। चाहे से हम 2008 की आर्थिक मंदी की बात कर लें या फिर 2020 के अंदर कोरोना लॉकडाउन के टाइम स्टॉक मार्केट क्रैश हुआ था उस पैनिक की बात कर लें, या फिर शॉर्ट टर्म में अभी एक महीने पहले मार्च के महीने में एक करेक्शन आया था, हम उसकी बात कर लें। यानी कि दोस्तों, इन सारे ही करेक्शन को पार करके इस फंड ने जो रिटर्न है वो काफ़ी बेहतर दिया है। और Mutual Funds के अंदर हमें यही बेनिफिट मिल जाता है कि अगर हम अपने पैसे पर रिस्क लेते हैं और पेशेंस के साथ निवेश करके रखते हैं तो यहाँ पर हम एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। और दोस्तों, HDFC के हम जिस प्लान की बात कर रहे हैं यह है HDFC का एक मिड कैप फंड। और अगर हम रिटर्न की बात करें तो ऑल टाइम में इस फंड ने रिटर्न दिया है 21.83%। लेकिन अगर हम पिछले 5 साल की बात करें तो रिटर्न 24.30%, लास्ट 3 ईयर में रिटर्न है 31%, लास्ट 1 ईयर में फंड ने 57% और 6 मंथ में फंड ने 21% से ज़्यादा रिटर्न दिया है। लेकिन दोस्तों, इस प्लान में 20 साल से लगातार जो रिटर्न है वो 21% से ज़्यादा है और 21% का ही रिटर्न अगर आपको मिल जाता है और आप पैंतीस हज़ार रुपये निवेश करते हैं लमसम यहाँ पर सिर्फ 5 साल के टाइम पीरियड के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों आपके पास टोटल वैल्यू होगी नब्बे हज़ार सात सौ इक्यासी रुपये की और रिटर्न होगा इसमें पचपन हज़ार सात सौ इक्यासी। लेकिन अगर आप 10 साल के लिए पैसे को निवेश करते हैं तो अब आपके पैंतीस हज़ार की टोटल वैल्यू होगी दो लाख पैंतीस हज़ार की और रिटर्न होगा दो लाख रुपए। लेकिन दोस्तों अगर आप निवेश करते हैं पंद्रह साल के लिए तो यहाँ पर पैंतीस हज़ार रुपये का आप निवेश करके छः लाख दस हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और इसमें पाँच लाख पचहत्तर हज़ार रुपये का रिटर्न होगा। जबकि दोस्तों अगर आप बीस साल तक पैसे को निवेश करते हैं तो पैंतीस हज़ार रुपये का आप निवेश करके बीस साल में पंद्रह लाख चौरासी हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और पंद्रह लाख उनचास हज़ार का इसमें रिटर्न होगा। जबकि 25 साल में दोस्तों कंपाउंड रिटर्न से आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा, क्योंकि पैंतीस हज़ार की वैल्यू बढ़कर इकतालीस लाख रुपए से ज़्यादा की हो जाएगी, जबकि इसमें 40 लाख का रिटर्न होगा। और दोस्तों 30 साल के अंदर अगर हम बात करते हैं तो पैंतीस हज़ार रुपये का आप निवेश करके एक करोड़ छः लाख रुपए तक का फंड बना सकते हैं और एक करोड़ से ज़्यादा इसमें आपको रिटर्न मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों इस प्लान के अगर हम पोर्टफोलियो की बात करें, जो कि हमारे लिए जानना काफ़ी ज़रूरी है, तो यहाँ पर पोर्टफोलियो में काफ़ी बेहतरीन स्टॉक शामिल हैं। होल्डिंग में 68 स्टॉक हैं और अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करें तो इसमें the Indian hotel company, Tata communication, Apollo tyre, Max financial services, Max health care, the Federal Bank, Indian Bank, IPCA laboratory, यानी कि दोस्तों ये ऐसे स्टॉक हैं जिनके अंदर आपको एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। जबकि अगर हम फंड के एनएवी नेट एसेट वैल्यू के प्राइस की बात करें तो यह है वन हंड्रेड सेवेंटी फोर रुपीज़, यानी कि आप जो पैसा निवेश करते हैं और दोस्तों जो भी एनएवी का प्राइस होता है इसके हिसाब से ही आपको यूनिट अलॉट की जाती हैं। फंड के अंदर साठ हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा लोगों ने पैसे को निवेश किया हुआ है। फंड की अगर हम रेटिंग की बात कर लें तो ये काफ़ी बेहतर फोर रेटिंग है और आप कम से कम अगर निवेश करना चाहते हैं तो फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपये से निवेश कर सकते हैं। और दोस्तों पैसे को अलग-अलग सेक्टरों के अंदर डिवर्सिफाई किया गया है और अगर हम सबसे ज़्यादा पैसे की बात करें तो ये फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर निवेश किया गया है 24%। इसके अलावा capital goods, health care, technology, services, chemical, यानी कि सारे ही जो बेहतरीन सेक्टर हैं उनमें पैसे को डाला गया है, जिससे दोस्तों लंबे टाइम से लगातार फंड ने जो रिटर्न है वो काफ़ी बेहतर दिया है। फंड के अगर हम एडवांस रेशियो की बात करते हैं और इसमें अगर बीटा हम चेक करते हैं फंड का तो एक से कम है 0.90 का, यानी कि फंड ने कम रिस्क के साथ काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी दिया है। और दोस्तों फंड के अंदर एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चा ये भी काफ़ी कम है, क्योंकि एक्सपेंस रेशियो दोस्तों जो भी होगा फंड का और जो आप लमसम पैसा निवेश करेंगे तो ये पैसे काट कर ही आपको एनएवी के प्राइस से यूनिट अलॉट की जाती हैं। एक्सपेंस रेशियो 0.77 है इस फंड का, जबकि फंड के अंदर अगर आप जो पैसा निवेश करते हैं उसे एक साल से पहले निकालेंगे तो आपको एक परसेंट एग्जिट लोड चार्ज देना होगा, जबकि फंड के अंदर 15% का टैक्स होता है रिटर्न पर एक साल से पहले और एक साल के बाद एक लाख से ज़्यादा प्रॉफिट पर आपको 10% एल टी सी जी टैक्स देना होता है। चिराग 2013 और ध्रुव 2023 से फंड को मैनेज कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों अगर हम H D F C A M C की बात करते हैं तो यहाँ पर इस ए एम सी के पास 7 लाख करोड़ रुपए के आसपास यू एम है, यानी कि लोग यहाँ पर ज़्यादातर Mutual Funds के अंदर इस ए एम सी के साथ पैसे को निवेश करते हैं।
टोटल एसेट के हिसाब से अगर हम रैंक की भी बात कर लें तो ये सेकंड नंबर पर है इंडिया के अंदर, जबकि फंड हाउस काफ़ी पुराना भी है। तो दोस्तों mutual fund plan के अंदर अगर हमारा टारगेट है लमसम कम पैसे निवेश करने का और इसी से हम एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं, तो यहाँ पर HDFC के इस मिड कैप फंड के अंदर आपको एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। क्योंकि दोस्तों पिछले एक साल में अगर हम मिड कैप बेंचमार्क इंडेक्स की बात करते हैं इस फंड के, तो उसने जो रिटर्न है वो दोस्तों काफ़ी बेहतर दिया है और इस फंड का जो रिटर्न है वो अपने बेंचमार्क इंडेक्स से ज़्यादा है, जिससे हमें ये पता चलता है कि फंड के अंदर काफ़ी अच्छी पोटेंशियल ग्रोथ है, जहां पर आप पैसे निवेश कर सकते हैं लमसम और आपका टारगेट अगर लॉन्ग टाइम निवेश करने का है तो इस प्लान के अंदर आप पैसे निवेश करके एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। दोस्तों Mutual Funds के अंदर अगर हम शॉर्ट टाइम की बात करें तो यहाँ पर ज़रूर करेक्शन आपको मिल सकते हैं, लेकिन अगर आपका टारगेट होता है लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का तो Mutual Funds के अंदर कम पैसे से बड़े फंड बनाने के टारगेट आप काफ़ी आसानी से पूरा कर सकते हैं। ये video आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, अपने दोस्तों के साथ इस video को ज़रूर शेयर करें और दोस्तों हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।